नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
शहर में इन दिनों पुलिस द्वारा भुतड़ा चेंबर तथा अन्य स्थानों पर लॉकर्स के खिलाफ की गई कार्रवाई चर्चा में है। इस पर सीए एसोसिएशन के पूर्व अध्यक्ष तथा NAGPUR chamber of commerce limited के वर्तमान अध्यक्ष सीए कैलाश जोगानी ने कहा कि प्राइवेट या बैंक लॉकर्स विभिन्न व्यक्तियों द्वारा लिए जाते हैं जो उनकी व्यक्तिगत प्रीमाइसेस कहलाते हैं। आयकर या अन्य किसी भी विभाग के अधिकारी बिना वारंट के उस प्रीमाइसेस में नहीं जा सकते। यही बात पुलिस कार्रवाई का शिकार बने लॉकर्स के बारे में भी लागू होती है। जोगानी ने कहा कि उस विशेष व्यक्ति पर सर्च वारंट के बगैर लॉकर भी सर्च नहीं किए जा सकते। सीए कैलाश जोगानी ने बताया कि आयकर विभाग के अधिकारी के पास यदि पुख्ता सबूत हो कि लॉकर किसी के नाम से है तो वह जांच कर सकता है। फोन पर बुलाकर लॉकर नहीं खोले जा सकते। Central board of direct taxes के साफ और स्पष्ट निर्देश है कि लॉकर को खोलने के लिए आयकर की धारा 132(4 के तहत प्रोटोकॉल के अनुसार अलग से वरिष्ठ अधिकारियों की अनुमति लेकर ही कार्रवाई की जा सकती है। बैंक ऑफ इंडिया NAGPUR के क्षेत्रीय प्रबंधक एस संतोष ने NAGPUR शहर में एक मोबाइल एटीएम वैन तैनात करने की घोषणा की है। वैन निवासियों, विशेष रूप से वरिष्ठ नागरिकों को एक सुरक्षित और सुविधाजनक तरीके से अपने दरवाजे पर प्रमुख बैंकिंग सेवा तक पहुंचने में सक्षम बनाएगी। मौजूदा हालात में कोरोना मामलों के वापस बढ़ने की संभावना को मद्देनजर रखते हुए घर पर ही रहने की सलाह दी जाती है। एटीएम वैन आने वाले दिनों में NAGPUR शहर के विभिन्न हिस्सों में आसानी से सुलभ स्थानों पर तैनात की जाएगी। इन स्थानों में राणा प्रताप नगर चौक, ऑरेंज सिटी चौक, मेडिकल कॉलेज चौक और शहर के अन्य प्रमुख स्थान शामिल हैं। मोबाइल एटीएम नियमित एटीएम पर उपलब्ध सभी सेवाएं प्रदान करता है। नकद निकासी के अलावा पिन बदलना, बैलेंस पूछताछ, मिनी स्टेटमेंट आदि सुविधाओं का लाभ भी लिया जा सकता है। क्षेत्रीय प्रबंधक एस संतोष ने अधिक से अधिक लोगों से आग्रह किया कि वे इस तरह के कठिन समय के दौरान बैंक द्वारा दी गई इस सुविधा का लाभ उठाएं। आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत एवं डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर महापरिनिर्वाण दिन के उपलक्ष्य में दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र NAGPUR द्वारा 6 दिसंबर को दोपहर 4 बजे केंद्र परिसर में प्रज्ञा सूर्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की साहित्य एवं कला दृष्टि इस विषय पर व्याख्यान का आयोजन किया गया है। इस आयोजन में महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा के प्रदर्शनकारी कला विभाग फिल्म एवं थिएटर के वरिष्ठ सहायक प्रोफेसर डॉक्टर सतीश पावड़े द्वारा व्याख्यान की प्रस्तुति दी जाएगी। डॉक्टर सतीश पावड़े नाटककार, नाट्य निर्देशक, नाट्य समीक्षक, नाट्य शिक्षक, प्रशिक्षक एवं नाट्य शोधकर्ता के रूप में विख्यात है। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में प्रदर्शनकारी कला विभाग में वे वरिष्ठ सहायक प्राध्यापक के रूप में कार्यरत है। महाराष्ट्र सरकार के महाराष्ट्र राज्य नाट्य सेंसर बोर्ड और मराठी विश्वकोश के नाट्य मंडल में सलाहकार के पद पर भी वे वर्तमान में कार्य कर रहे हैं। डॉक्टर सतीश पावड़े की अभी तक नाटक, समीक्षा, चरित्र एवं संपादित 24 पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं। अभी तक वे 36 नाटकों का निर्देशन, 30 नाटकों का लेखन, 20 नाटकों का अनुवाद, रूपांतर कर चुके हैं। नाटक एवं रंगमंच के लिए विशेष एवं उल्लेखनीय कार्य हेतु इन्हें स्मिता पाटिल स्मृति पुरस्कार प्रदान किया गया है।
स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में एचआईवी संक्रमण की वजह से होने वाली बीमारी एड्स के बारे में जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से विश्व एड्स दिवस मनाया गया। एड्स वर्तमान युग की सबसे बड़ी स्वास्थ्य समस्याओं में से एक है। यूनिसेफ की रिपोर्ट के मुताबिक तीन करोड़ अस्सी लाख लोग इस बीमारी के शिकार हो चुके हैं। दुनिया में रोजाना हर दिन 980 बच्चे एचआईवी वायरस से संक्रमित होते हैं, जिनमें से 320 की मौत हो जाती है। वंदना यादव, वंदना बारापात्रे, निवेदिता कोचे एवं रंजना ठाकुर ने विद्यार्थियों को अपनी अपनी कक्षाओं में मार्गदर्शन किया। विज्ञान शिक्षक शुभम कारोकर ने एचआईवी के लक्षण एवं एड्स किन कारणों से होता है, ये संदर्भ में विद्यार्थियों को विस्तृत जानकारी प्रदान की। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने विश्व एड्स दिवस की थीम और महत्व के साथ ज्ञानवर्धक जानकारी साझा की। एड्स दिवस को वैश्विक स्तर पर मनाने की शुरुआत अगस्त उन्नीस सौ सतासी में हुई थी। हेल्पलाइन की खबर के अनुसार एड्स की जागरूकता अभियान से जुड़े जेम्स डब्ल्यू वुनन और थॉमस नेटर ने किया। भारत सरकार द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार भारत में एचआईवी के रोगियों की संख्या लगभग तीन मिलियन के आसपास है। उज्जवल गौरक्षण ट्रस्ट बहादुरा ग्राम उमरेड रोड NAGPUR वर्तमान में 600 से अधिक बूढ़ी अपंग निराश्रित बीमार गायों को लाकर उनकी सेवा गत 28 वर्षों से कर रही है। गौ माता को पर्याप्त मात्रा में आहार भोजन मिले इस हेतु सभी प्रयासरत रहते हैं, किंतु फिर भी चारे की कमी रहती है। बीमार गौवंश अधिक होने से दवा इंजेक्शन की व्यवस्था भी बेहद जरूरी है। ट्रस्ट द्वारा दवा मिति योजना चालू किया गया है। उज्जवल गौरक्षण को तीन सौ पैंसठ दिन रोज कम से कम एक चिकित्सा खर्च दानदाता की जरूरत रहती है। गौरक्षण ट्रस्ट द्वारा ज्यादा से ज्यादा लोगों से ये योजना का लाभ लेने की अपील की है, जिससे बीमार गायों का पूर्ण रूप से इलाज हो सके। तीन सौ पैंसठ दिन गौ माता को स्वास्थ्य लाभ मिले इस हेतु नाम दवा मिति योजना में नितांत आवश्यक है। सभी सदस्यों दानदाताओं के सक्रिय सहयोग से ये मुकाम हासिल कर सकते हैं। योग संपदा जरीपटका वर्ग समूह की ओर से दयानंद पार्क जरीपटका में आयोजित मधुमेह जन जागरण शिविर को अभूतपूर्व प्रतिसाद मिलने की जानकारी कार्यक्रम संयोजक चंद्र कुमार टेकचंदानी ने दी। टेकचंदानी के अनुसार विख्यात मधुमेह विशेषज्ञ डॉक्टर सुनील गुप्ता ने मधुमेह से सुरक्षा व जागरूकता पर उपस्थितों का मार्गदर्शन किया। मंच पर प्रमुखता से साधना सहकारी बैंक के अध्यक्ष घनश्यामदास कुकरेजा, डॉक्टर विंकी रुघवानी, वंदना खुशालानी, विजय कुमार केवल रामानी, पूर्व पार्षद सुरेश जग्यासी प्रमुखता से उपस्थित थे। सर्वप्रथम अतिथियों ने पूज्य जनार्दन स्वामी एवं वामनराव मोटघरे के छायाचित्र पर माल्यार्पण किया। शिविर में डॉक्टर सुनील गुप्ता ने सरल भाषा में मार्गदर्शन कर मरीजों की शंकाओं का समाधान किया। उन्होंने कहा कि शरीर का बढ़ता वजन, व्यायाम का अभाव, आहार में फास्ट फूड, सोशल मीडिया के कारण पर्याप्त नींद न होना, तनावग्रस्त रहना मधुमेह के प्रमुख कारण है। उन्होंने स्पष्ट किया कि इंसुलिन लेना साधारण व सामान्य है। रक्त में शर्करा को नियंत्रित करने में बड़ी लाभकारी होती है, इससे कोई हानि नहीं होती है। कार्यक्रम का संचालन टेकचंदानी ने किया। शिविर में सभी की निःशुल्क ब्लड शुगर टेस्ट की गई। सफलतार्थ राजकुमार विधानी, हरीश गिदवानी, रमेश कंधारी, सुरेश आहूजा, राजीव ज्ञानचंदानी ने अथक प्रयास किया।
आईआरएस के चौहत्तरवें बैच प्रशिक्षु अधिकारियों को एकेडमिक मंथन सीरीज के तहत लोकमत मीडिया समूह के चेयरमैन एवं पूर्व सांसद विजय दर्डा ने राष्ट्र निर्माण में मीडिया और अधिकारियों के बीच सहयोग के क्षेत्र विषय पर संबोधित किया। दर्डा ने अपने संबोधन में नौकरशाही और न्यायपालिका की जवाबदेही, विभिन्न प्रशासनिक और संसदीय कानूनों के प्रारूपण की लोकतांत्रिक पारदर्शी प्रक्रियाओं जैसे विभिन्न महत्वपूर्ण और संवेदनशील मुद्दों पर जोर दिया। उन्होंने विभाग के दिन प्रतिदिन के कामकाज में भारतीय संविधान के महत्व और हिंदी भाषा के महत्व पर भी ध्यान केंद्रित किया। उन्होंने कहा कि सूचनाओं को साझा करने और अधिक पारदर्शिता से विभाग और करदाताओं को राष्ट्र निर्माण के लिए एक दूसरे के साथ मिलकर काम करने का विश्वास पैदा करने में मदद मिलेगी। इस दौरान आईआरएस के चौहत्तरवें बैच के अधिकारी प्रशिक्षुओं ने दर्डा से चर्चा भी की। उन्हें उनकी प्रतिक्रिया के माध्यम से संसदीय कार्रवाई का विशाल ज्ञान और अनुभव प्राप्त हुआ। रूबी श्रीवास्तव, पीआर डीजी प्रशिक्षण के नेतृत्व में एनएडीटी ने दर्डा का अपने व्यस्त कार्यक्रम में से समय निकालने आईआरएस के चौहत्तरवें बैच के युवा अधिकारी प्रशिक्षुओं को बहुमूल्य मार्गदर्शन प्रदान करने के लिए हार्दिक आभार व्यक्त किया। दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय के राष्ट्रीय सेवा योजना द्वारा विश्व एड्स दिवस ऑनलाइन मनाया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार ने की। उन्होंने कहा कि विश्व एड्स दिवस की शुरुआत 1 दिसंबर 1988 को हुई थी, जिसका मकसद एचआईवी एड्स से ग्रसित लोगों की मदद करने के लिए धन जुटाना, लोगों में एड्स को रोकने के लिए जागरूकता फैलाना और एड्स से जुड़े मिथ को दूर करते हुए लोगों को शिक्षित करना था। 1988 से हर साल 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। विशेष अतिथि डॉक्टर मीना बालपांडे दयानंद कॉलेज की शारीरिक शिक्षा विभाग प्रमुख उपस्थित थे। उन्होंने कहा कि यदि आप एड्स जैसी महामारी से बचना चाहते हैं तो इसके लिए बेहद जरूरी है कि आप सावधानियां बरतें और एड्स से बचाव के उपायों को अपनाएं। कार्यक्रम का संचालन डॉक्टर तनुजा राजपूत ने एवं धन्यवाद डॉक्टर ऋतु तिवारी ने किया। कार्यक्रम में बड़ी संख्या में छात्राएं, प्राध्यापिकाएं एवं शिक्षकेतर कर्मचारी उपस्थित थे। प्रभाघाट मोमिनपुरा स्थित कुरेश कम्युनिटी हॉल के रंग रोगन व अन्य कार्यों के लिए नगर सेविका सैयदा बेगम निजामुद्दीन अंसारी ने तीन लाख की निधि दी है। इस फंड से कुरेश कम्युनिटी हॉल का कार्य प्रगति पर है। इस अवसर पर निजामुद्दीन अंसारी, अतीक कुरैशी, टुबेल अंसारी, मोहम्मद जफर कुरैशी, अब्दुल मलिक कुरैशी, हाजी अब्दुल जब्बार कुरैशी, आजम कुरैशी आदि गणमान्य नागरिकों ने नगर सेविका का इस कार्य के लिए अभिनंदन किया। NAGPUR महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने बुधवार को दो प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई कर आठ हजार रुपए जुर्माना वसूल किया है। बुधवार को एनडीएस टीम ने तिरालीस प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का निरीक्षण किया। उन्होंने मनपा के टीकाकरण के संबंध में नियमों की जानकारी देते हुए कहा कि प्रतिष्ठानों से आह्वान किया गया है, वे संपूर्ण टीकाकरण कराने वालों को ही प्रवेश दे, अन्यथा वे कार्रवाई के भागी होंगे। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देश के अनुसार तथा एनडीएस टीम प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में जोनल सर्च टीमों ने ये कार्रवाई की है।
कोविड महामारी के बाद पहली बार कक्षा एक से चौथी तक के छात्रों के लिए NAGPUR ग्रामीण में स्कूल शुरू हुए। पहले दिन छात्रों की ओर से अच्छा प्रतिसाद मिला। NAGPUR ग्रामीणों के स्कूलों में पहले दिन 50 फीसदी विद्यार्थी मौजूद रहे। जिला परिषद शिक्षा अधिकारी प्राथमिक चिंतामन वंजारी ने कलमेश्वर तालुका में जिला परिषद उच्च प्राथमिक विद्यालय गोंडखोरी का दौरा किया और पहले दिन स्कूल पहुंचे छात्रों का स्वागत किया। NAGPUR जिले में कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए बुधवार से कक्षा पहली से चौथी तक के सभी स्कूलों की शुरुआत हो गई। बुधवार को ग्रामीण क्षेत्रों की तेरह तहसीलों में एक हजार आठ सौ अट्ठानवे स्कूल शुरू किए गए हैं। ग्रामीण क्षेत्र में एक लाख अट्ठाईस हजार विद्यार्थी हैं, जिनमें से बुधवार को चौसठ हजार विद्यार्थी उपस्थित थे, जबकि छह हजार में से पाँच हजार पाँच सौ सत्तर शिक्षक मौजूद रहे। NAGPUR महानगर पालिका क्षेत्र को छोड़कर शेष शहरी क्षेत्रों में भी कक्षा पहली से सातवीं तक के सभी स्कूल शुरू कर दिए गए हैं। कक्षा पहली से सातवीं तक के दो सौ सत्तासी विद्यालयों में से दो सौ इक्यावन विद्यालय प्रारंभ किए गए तथा बावन हजार विद्यार्थियों में से अठारह हजार विद्यार्थी उपस्थित थे। कोविड वायरस के संक्रमण की रोकथाम में टीकाकरण एक महत्वपूर्ण उपक्रम है। मनपा NAGPUR शहर में अधिक से अधिक लोगों को टीका लगाने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है। उल्लेखनीय है कि टीकाकरण को लेकर नागरिकों में जागरूकता है और नागरिक टीकाकरण के लिए पहल कर रहे हैं। इसका एहसास 30 नवंबर को हुआ। NAGPUR में मंगलवार को टीकाकरण का नया कीर्तिमान स्थापित हुआ और मनपा निजी और सरकारी केंद्रों पर बयालीस हजार चार सौ दो लोगों का टीकाकरण किया गया है। इस नए रिकॉर्ड के बारे में मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी इन्होंने NAGPUR के लोगों को भी बधाई दी और उनसे सुरक्षा नियमों का पालन करने की अपील की। शहर में टीकाकरण की गति बढ़ाने के लिए अपने क्षेत्र के नागरिकों को टीकाकरण उपलब्ध कराने के लिए शहर में विभिन्न स्थानों पर 150 से अधिक टीकाकरण केंद्र स्थापित किए गए हैं। इसके अलावा जिन लोगों का टीकाकरण नहीं हुआ है उन्हें घर-घर जाकर हर घर दस्तक नामक विशेष अभियान के माध्यम से टीका लगाया जा रहा है। मनपा के इन सभी प्रयासों का परिणाम अब सामने आ रहा है। विदर्भ के 13 लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश अग्रवाल मेहाडिया ने सचिव रामअवतार तोतला के साथ उपजिलाधिकारी सुजाता गंधे एवं मनपा के अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी को प्रतिवेदन देकर व्यापारिक प्रतिष्ठानों में उपस्थित व्यक्तियों के मास्क न लगाने हेतु व्यापारियों से जुर्माना वसूली के तुगलकी फरमान का विरोध दर्शाते हुए राज्य सरकार के इस आदेश को तुरंत निरस्त करने का निवेदन किया। अध्यक्ष अश्विन प्रकाश अग्रवाल मेहाडिया ने कहा कि वर्तमान 27 नवंबर के आदेश में सरकार द्वारा निकाले गए आदेशानुसार किसी दुकान में कोई भी व्यक्ति बिना मास्क के पाया जाता है तो उसका हर्जाना व्यापारी वर्ग से दस हजार रुपए से पचास हजार रुपए तक वसूला जा सकता है। वहीं कोई व्यक्ति अगर सड़क पर बिना मास्क के पाया जाता है तो प्रशासन उस व्यक्ति से 500 हर्जाना वसूल करेगा।
यह कहाँ तक न्याय संगत है? गत दो वर्षों से पूरे देश के साथ महाराष्ट्र राज्य की जनता एवं व्यापारी कोरोना महामारी से लड़ रहे हैं। इस महामारी में जनमानस प्रशासनों, व्यापारियों ने समन्वय बनाकर इस महामारी की लड़ाई में सफलता पाई थी, लेकिन गत सप्ताह से विदेशों के साथ देश में पुनः इस महामारी ने अपना रूप दिखाना शुरू कर दिया है। विज्ञान के प्रति विद्यार्थियों की रुचि जागृत करने तथा क्षेत्र में नित्य के नए आविष्कारों को प्रोत्साहन देने के लिए भारत सरकार की योजना के अंतर्गत नीति आयोग द्वारा अटल लैब की स्थापना हेतु चयनित शालाओं में उत्तर NAGPUR की जानी मानी संस्था दयानंद आर्य कन्या विद्यालय व कनिष्ठ महाविद्यालय आर्य विद्या सभा द्वारा संचालित का चयन किया गया है, जिसका उद्घाटन 29 नवंबर को संस्था अध्यक्ष अशोक कुमार कृपलानी के करकमलों द्वारा किया गया। उद्घाटन समारोह में संस्था सचिव राजेश लालवानी, संस्था उपाध्यक्ष घनश्याम कुकरेजा, कोषाध्यक्ष भूषण खूबचंदानी, राम केवल रामाणी, लालचंद लाखवाणी, डॉक्टर अभिमन्यु कुकरेजा, नरेश केवल रामाणी, दीपिका केवल रामानी प्रमुख रूप से उपस्थित थे। प्रारंभ में संस्था के उपाध्यक्ष घनश्याम कुकरेजा ने अपने संबोधन में प्राचार्य तथा शिक्षिकाओं को बधाई देते हुए संस्था के विकास में पूरे सहयोग का आश्वासन दिया। आर्य विद्या सभा के अध्यक्ष अशोक कुमार कृपलानी ने इस उपलब्धि पर बधाई देते हुए अध्यक्षीय भाषण में कहा कि एटीएल लैब के माध्यम से सही अर्थों में विद्यार्थियों के रचनात्मक दृष्टिकोण का विकास हो। अटल लैब एक क्रिएटिव कार्यशाला है। इसे म्यूजियम न बनाकर इसमें विद्यार्थियों को अपनी कल्पनाओं को साकार करने व आकाश की ऊंचाइयों को छूने की इच्छा शक्ति जागृत करनी चाहिए। महाराष्ट्र भाषा सभा के चिंतन कक्ष में 27 नवंबर को शाम 6 बजे डॉक्टर शशिवर्धन शर्मा ने अध्यक्षता करते हुए अपनी कविता के साथ आयोजन को सफल बनाया। इस कवि सम्मेलन में सुधा काशिव, डॉक्टर प्रभा मेहता, मीरा रायकवार, तेजस्वी सिंह, विजय कुमार श्रीवास्तव, नरेंद्र परिहार, डॉक्टर बालकृष्ण महाजन, विजय सिंघल, कृष्ण कुमार द्विवेदी ने व्यंग श्रृंगार एवं हास्य की गीत प्रदान कविताओं से समा बांधा। अखंड भारत विचार मंच की ओर से 1 जनवरी से 10 जनवरी तक श्री राम कथा का आयोजन मानकापुर स्थित प्राचीन शिव मंदिर के प्रांगण में किया जा रहा है। श्री राम कथा का समय दोपहर तीन से शाम सात बजे तक रखा गया है। मंच के राष्ट्रीय अध्यक्ष मनोज कुमार सिंह ने बताया कि संगीतमय श्री राम कथा का सरस रसपान चित्रकूट के श्री राम कथाकार राजन महाराज भक्तों को कराएंगे। कथा की कलश यात्रा शनिवार 1 जनवरी को दोपहर 12 बजे न्यू हनुमान मंदिर से कथास्थली प्राचीन शिव मंदिर पहुंचेंगी। श्री राम कथा की तैयारियों की श्रृंखला में कथास्थली का पूजन बड़े हनुमान मंदिर के महंत गिरिजी महाराज व अध्यक्ष मनोज कुमार सिंह के हाथों किया गया। इसके लिए भव्य पंडाल का निर्माण किया जा रहा है और कोविड प्रोटोकॉल के तहत सैनिटाइजर, मास्क आदि की व्यवस्था किए जाने की जानकारी भी उन्होंने दी। श्री राम कथा की सफलतार्थ मंच के सभी पदाधिकारी व कार्यकर्ता प्रयासरत है।
पूर्व वर्धमान नगर स्थित राधाकृष्ण हॉस्पिटल के 30 साल वर्ष पूर्ण होने पर तीसवां वर्धापन दिन मनाया गया। प्रमुख रूप से ज्वाला धोटे उपस्थित थी। कार्यक्रम की अध्यक्षता विनय मुनीश्वर ने किया। प्रथम ज्वाला धोटे ने दीप प्रज्वलन कर कार्यक्रम की शुरुआत की। इस आयोजन में विविध प्रकार के कार्यक्रम आयोजित किए गए। हॉस्पिटल ट्रस्ट के अध्यक्ष गोविंद पोद्दार के मार्गदर्शन में डॉक्टर राकेश कैडवाल, डॉक्टर सुनीता मिगलानी, श्राद्ध पाठक ने इस पूरे आयोजन को सुचारू रूप से संभाला। पिछले 30 सालों से इस हॉस्पिटल में NAGPUR शहर व आसपास के गांव एवं छोटे शहर के मरीजों को सभी प्रकार की बीमारी का इलाज पूर्ण रूप से होता रहा है। Doctor, nursing staff, paramedical staff, administration staff सभी मरीजों के इलाज में हर तरह से सेवा देते आ रहे हैं। इस अवसर पर ट्रस्ट के पवन पोद्दार, हरीश अग्रवाल, जगदीश गुप्ता, कन्हैयालाल मानधना, सीए गनेरीवाल, रतनलाल अग्रवाल आदि उपस्थित थे। NAGPUR मंडल ने नवंबर 21 में 1170 रेक लदान कर 405 करोड़ रुपए कमाए हैं। पिछले वर्ष के इसी महीने में आठ सौ इक्यासी रेक लदान कर 244 करोड़ रुपए की आय अर्जित की थी, जिससे सड़सठ प्रतिशत की वृद्धि हुई। यह NAGPUR मंडल के इतिहास में किसी भी महीने की अब तक की सबसे अधिक कमाई है। मई 2021 में पिछला सर्वश्रेष्ठ तीन सौ चौरासी करोड़ रुपए था। पिछले साल के 3 मिलियन टन के लदान की तुलना में नवंबर 21 में चार दशमलव दो पाँच छह मिलियन टन की लोडिंग हासिल की गई, जो कि 41% की वृद्धि है। यह NAGPUR मंडल के इतिहास में किसी भी महीने में अब तक की सबसे अधिक लोडिंग है। पिछला सर्वश्रेष्ठ मई 2021 में तीन दशमलव आठ छह हजार मिलियन टन था। बीडीयू की टीम के व्यापक प्रयासों के कारण हिंगनघाट गुड्स शेड से सोयाबीन के बीजों का नया ट्रैफिक मिला और दो रेक झांसी मंडल के निवासी गुड्स शेड में लोड किए गए, जिससे 46 लाख रुपए का राजस्व प्राप्त हुआ और पिंपलकुटी गुड्स शेड से कॉटन बेल्ट ट्रैफिक फिर से शुरू किया और उनब्बे करोड़ रुपए की माल ढुलाई के साथ 5 रेक लोड किए। अप्रैल से नवंबर 2021 की अवधि के दौरान मंडल ने 7,600 रेक लदान कर 2,600 करोड़ रुपए कमाए हैं। देश की आज़ादी की लड़ाई में देशभक्ति गीतों ने आज़ादी की अलख जगाई। यह बात वरिष्ठ साहित्यकार डॉक्टर पटोरिया ने कही। लोहिया अध्ययन केंद्र की ओर से आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर आज़ादी के तराने और क्रांतिगाथा विषय पर व्याख्यान का आयोजन केंद्र के मधु लिमये स्मृति सभागृह में किया गया। इस अवसर पर बतौर अतिथि वक्ता डॉक्टर पटोरिया बोल रहे थे। कार्यक्रम की अध्यक्षता केंद्र के सचिव सुनील पाटिल ने की। डॉक्टर पटोरिया ने कहा कि सबसे ज्यादा झांसी की रानी लक्ष्मीबाई पर लिखे गए महान क्रांतिकारी रामप्रसाद बिस्मिल का लिखा आजादी का गीत सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है कितना बाजुए कातिल में है, लोगों की जबान पर चढ़ गया था।
बंकिम चंद्र चटर्जी का लिखा गीत वंदे मातरम क्रांतिकारियों ने हर मंच से गाया। लोग वंदे मातरम गाते हुए तिरंगा झंडा लेकर घर से निकल पड़ते थे। अंग्रेजों की गोलियां भी उन्हें रोक ना पाई। मदनलाल ढींगरा को फांसी की सजा सुनाई गई तो वे वंदे मातरम गाते हुए फांसी के फंदे पर झूल गए। क्रांतिकारी जेल में वंदे मातरम गाते थे। सन 1906 में हुए कांग्रेस अधिवेशन में कवि रविंद्रनाथ टैगोर ने वंदे मातरम गीत गाया था। NAGPUR महानगर की जानी मानी सक्रिय संस्था विदर्भ सेवा समिति निशुल्क पुस्तकों का वितरण, मुफ्त नेत्र जांच करना आदि कार्य संस्थापक डॉक्टर संतोष मोदी तथा उनकी टीम के नेतृत्व में कर रही है। उनके रचनात्मक कार्यों को देखते हुए अखिल भारतीय वैश्य एकता परिषद के कार्यालय वैश्य भवन में डॉक्टर संतोष मोदी को पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया गया। प्रमुख अतिथि के रूप में महानगर माहेश्वरी समाज के ज्वाइंट सेक्रेटरी सतीश लखोटिया उपस्थित थे। कार्यक्रम की अध्यक्षता संस्था के अध्यक्ष रामकृष्ण गुप्ता ने की और कमल चांडक, राकेश गुप्ता, मनोज गुप्ता, सरोज गुप्ता, अलका गुप्ता, खुशबू गुप्ता की प्रमुख उपस्थिति रही। संस्था के अध्यक्ष रामकृष्ण गुप्ता ने कहा कि राष्ट्र निर्माण तथा समाज उत्थान में सक्रिय महानुभावों का सत्कार होना जरूरी है। डॉक्टर संतोष मोदी ने कहा कि संस्था के कार्य प्रशंसनीय हैं। हमें वैश्य एकता परिषद के कार्यों से प्रेरणा लेनी चाहिए। हम संस्था के उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।